हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे IBPS PO प्री के कुछ रियल क्वेश्चंस और ये वर्ड रिप्लेसमेंट के कुछ क्वेश्चंस हैं, लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। और banking एग्जाम में क्वेश्चंस का जो पैटर्न है वो बहुत फ्रिक्वेंटली चेंज होता है, यानी आप मान सकते हैं कि क्वेश्चंस का जो नेचर रहता है वो काफ़ी डायनेमिक रहता है। तो इसलिए आ, मैं इस कोर्स में अपने सभी स्टूडेंट्स को लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कराता हूँ और किस तरीके से उनको आप अप्रोच कर सकते हैं, किस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, ये आ, मैं डिस्कस करता हूँ। तो इसमें मैंने कुछ रियल क्वेश्चंस लिए हैं। ये क्वेश्चंस पूछे गए थे चौदह अक्टूबर 2018 को IBPS PO pre exam में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वर्ड रिप्लेसमेंट के कुछ क्वेश्चन हैं और अभी प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि एक सेंटेंस दिया था और उसमें चार वर्ड्स को बोल्ड किया गया था। अब एक ये नया पैटर्न है, इसमें पांच वर्ड को बोल्ड किया गया है और पांच वर्ड्स में से किन्हीं भी दो वर्ड्स को आपको इसमें इंटरचेंज करना है। इंटरचेंज करना है का मतलब ये है कि ए के स्थान पर बी, बी के स्थान पर ए, यानी ए और बी को यदि आप इंटरचेंज करते हैं तो ए के स्थान पर बी आ जाएगा और बी के स्थान पर ए आ जाएगा। ठीक है, तो इसमें से पांच में से कोई भी कोई भी दो पेयर या एक पेयर आप बना सकते हैं या बन सकता है। तो इस सेंटेंस को आपको पूरा पढ़ना है और इस सेंटेंस में जो पेयर इंटरचेंज हो सकते हैं, जो वर्ड्स इंटरचेंज हो सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग फिर आपका आंसर होगा। क्या ए और बी को आप इंटरचेंज कर सकते हैं? क्या आप ए और सी को इंटरचेंज कर सकते हैं? क्या आप ए सी और बी डी इन दोनों को इंटरचेंज कर सकते हैं? तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर यहाँ पर बनेगा। ठीक है, तो इसमें पांच वर्ड जो दिए हैं वो बोल्ड में दिए हैं, लेकिन फोर्थ कमिंग जो रियल एग्जाम्स होंगे उसमें छह वर्ड भी दे सकते हैं बोल्ड करके और उसमें से आपको पेयर्स बनाने होंगे। तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस हैं, नए पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। अब यहां से हम पढ़ते हैं with the rise in price. देखिए, आप आप वर्ड्स को इंटरचेंज कब करेंगे? आप वर्ड्स को इंटरचेंज तब करेंगे जब उन वर्ड्स का प्लेसमेंट गलत होगा। जब उन वर्ड्स के प्लेसमेंट की वजह से, गलत प्लेसमेंट की वजह से उस सेंटेंस का मीनिंग गलत निकलेगा, तब आप उन वर्ड्स को इंटरचेंज करेंगे। यदि ऑलरेडी वर्ड्स करेक्टली प्लेस्ड हैं, सही स्थान पर हैं, तो फिर उनको आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है। जैसे इस सेंटेंस में आप देखते हैं कि with the rise in price of petrol many employees now prefer to travel by sharing a car all the way to work. इस सेंटेंस का मतलब ये है कि चूंकि पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ गए हैं, इसलिए काफ़ी सारे काफ़ी सारे एम्प्लॉयज़ ये प्रेफर करते हैं कि वो उनके किसी कॉमन फ्रेंड की एक कार है उसको वो शेयर कर लेते हैं। ठीक है, all the way to work मतलब काम पर जाने के लिए एक कार को वो शेयर कर लेते हैं और जिसमें उनकी कॉस्ट जो है वो डिवाइड हो जाती है। तो with the rise in price, with the rise in price मतलब पेट्रोल प्राइस के बढ़ने की वजह से, with the rise in price ये सही है। मैनी एम्प्लॉयज़ यहाँ पर सही है, देखिए विद द राइज यहाँ पर एकदम सही है, इन प्राइस सही है, मैनी एम्प्लॉयज़ सही है, प्रेफर के बाद टू आता है तो प्रेफर भी सही है, बाय एक प्रपोजिशन होता है जिसके बाद हम आईएनजी फॉर्म लगाते हैं तो बाय शेयरिंग भी यहाँ पर सही है। यानी यहाँ पर ये सेंटेंस ऑलरेडी करेक्ट है और इसमें वर्ड रिप्लेसमेंट की आपको ज़रूरत नहीं है क्योंकि सेंटेंस का जो मीनिंग है वो एकदम सही निकल रहा है। ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा, इस, इसलिए इसका आंसर होगा द सेंटेंस इज करेक्ट। तो ये क्वेश्चन है। ठीक है, अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। और देखिए ये जो क्वेश्चन है वर्ड रिप्लेसमेंट के जो क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चंस को आप काफ़ी अच्छी तरीके से एक्यूरेसी के साथ इफेक्टिवली कर सकते हैं यदि आप रीडिंग करते हैं रेगुलर बेसिस पर। ठीक है, क्योंकि रीडिंग के थ्रू आपको वर्ड कॉम्बिनेशंस का एक, एक एप्टीट्यूड आपके अंदर क्रिएट हो जाता है कि किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखिए the, the brand makes an activity. अब यहाँ पर आप सोचिए कि ब्रांड क्या होता है, जैसे कोई भी कंपनी होती है उसका एक ब्रांड, ब्रांड होता है, उसकी एक ब्रांड वैल्यू होती है। ठीक है, तो the brand makes an activity, क्या ब्रांड एक्टिविटी कर सकता है? The brand makes an activity, ये सेंटेंस जो है, ये सेंटेंस, अ, या जो फ्रेज है ये सेंसलेस है, ब्रांड एक्टिविटी नहीं कर सकता। लेकिन इस एक्टिविटी के स्थान पर देखिए यदि आप अपील लगाएँ तो यहाँ पर हो जाएगा the brand makes an appeal, brand appeal कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर अपील वर्ड अप्रोप्रिएट रहेगा। और यहाँ पर देखिए एंड एडवेंचर, यदि आप एक्टिविटी और अपील को इंटरचेंज करते हैं तो यहाँ पर एक्टिविटी आ जाएगी और एक्टिविटी जो वर्ड है वो किसके साथ जुड़ेगा, वो जुड़ेगा एडवेंचर के साथ। तो एडवेंचर एक्टिविटी, एडवेंचर एक्टिविटी भी सही कॉम्बिनेशन है और ब्रांड मेक्स एन अपील भी सही कॉम्बिनेशन है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर एक्टिविटी और अपील यानी ए और ई को आपको चेंज करना पड़ेगा। तो एक कॉम्बिनेशन तो आपका बन गया ए और ई। ठीक है, अब इसमें आंसर देखिए, आंसर में ए ई और ए ई वाले दो कॉम्बिनेशन दिए हैं यहाँ पर, ए ई इसमें भी दिया है, ए ई इसमें भी दिया है, यानी आपका आंसर फर्स्ट या थर्ड में से एक होगा क्योंकि इन दोनों में ही ए ई दिया हुआ है। तो अब आपको क्या देखने की जरूरत है, आपको ये देखने की जरूरत है कि क्या बी सी भी चेंज हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर बी सी भी दिया है। अब आप बी सी की तरह देखिए, बी सी में बी में दिया है आउटडोर और सी में दिया है इंथुजियास्ट। तो यहाँ पर यदि इंथुजियास्ट आप रखेंगे तो ये सही हो जाएगा, क्योंकि फिटनेस इंथुजियास्ट का मतलब है जिनका फिटनेस में काफी शौक है, जो फिटनेस में काफी इन्वॉल्व है, फिटनेस के प्रति काफी इंथुजियास्टिक है, तो उनको हम बोलते हैं फिटनेस इंथुजियास्ट। तो फिटनेस इंथुजियास्ट यहाँ पर सही हो जाएगा।
और यहाँ पर यदि आप बोलते हैं outdoor sports person, outdoor sports person मतलब जो साइकिलिंग या जैसी इस तरह की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहते हैं, उनको हम बोलते हैं आउटडोर स्पोर्ट्स पर्सन। तो यहाँ पर आउटडोर भी सही हो जाएगा और फिटनेस के साथ यहाँ पर इंथुजियास्ट लगाएंगे तो वो भी सही हो जाएगा। यानी ए ई के साथ आपको बी और सी, बी और सी को भी आपस में इंटरचेंज करना पड़ेगा, ठीक है। ए ई और बी सी यहां पर आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी थर्ड आपका सही आंसर होगा। अब इस सेंटेंस को आप देखिए, यदि इस सेंटेंस को आप वर्ड रिप्लेस करें प्रॉपरली, इन चार वर्ड्स को प्रॉपरली रिप्लेस करें तो सही जो आंसर आएगा, सही जो कॉम्बिनेशन होगा वो ये होगा, the brand makes an appeal to the youth, fitness enthusiast and outdoor sports person who consider cycling a leisure and adventure activity. तो ये सेंटेंस देखिए कितना सही लग रहा है, इसमें सही वर्ड, सारे वर्ड सही जगह राइटली प्लेस्ड हैं। तो इस तरीके से इसका जो आंसर होगा वो होगा ए ई और बी सी, तीन इसमें, थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन को करते हैं अ प्लान टू। अब देखिए कॉमन सेंस अप्रोच करिए, अ प्लान टू, टू के बाद हम क्या लगाते हैं, टू के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, टू के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। क्या शेयर होल्डर वर्ब है? शेयर होल्डर वर्ब नहीं है, शेयर होल्डर नाउन है। अब इन पांचों वर्ड्स में से वर्ब कौन सी है? फंड वर्ब नहीं है, फंड एक नाउन है, शेयर होल्डर एक नाउन है, कंपनी एक नाउन है, बिलियनियर एक नाउन है, रेज एक वर्ब है, ठीक है। तो रेज को आप यहां पर लगा सकते हैं, यानी ई को आप ए के साथ इंटरचेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यदि रेज को आप यहां रखेंगे ई को, तो शेयर होल्डर यहां पर आ जाएगा। और शेयर होल्डर क्या होता है? शेयर, शेयर होल्डर एक व्यक्ति का नाम होता है। शेयर होल्डर कौन होता है? एक व्यक्ति होता है। तो व्यक्ति के साथ आप बाय लगा सकते हैं, देखिए यहां पर। तो शेयर होल्डर यहां पर लॉजिकली और ग्रामेटिकली सही तरीके से आ जाएगा यहां पर। और यहां पर चूंकि टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं तो रेज यहां पर एकदम सही होगा, ठीक है। तो ए और ई को आप आपस में इंटरचेंज कर सकते हैं, ए और ई को आप आपस में इंटरचेंज कर सकते हैं। और ए और ई को आप आपस में आप इंटरचेंज करेंगे तो ये सेंटेंस क्या हो जाएगा वो अभी हम डिस्कस करते हैं, लेकिन बाकी के वर्ड्स देखते हैं। Selling stakes of the company, क्या कंपनी यहां पर गलत है? Selling stakes of the company ये सही है। Selling stakes of the company, company के स्टेक्स को बेचना, कंपनी के शेयर्स को बेचना, किसको बेचना? टू अ बिलियनियर। तो बिलियनियर भी यहां पर सही है, कंपनी भी सही है, ठीक है। और यहां पर यदि आप रेज लगाएंगे, a plan to raise, raise what, किस चीज को हम रेज करते हैं? रेज, हम फंड्स को रेज करते हैं, हम मार्केट से पैसा उठाते हैं। जब हम मार्केट से पैसा उठाते हैं तो उसको हम बोलते हैं रेज फंड्स। तो रेज जब यहाँ पर आएगा तो इसके साथ फंड्स वर्ड लगा हुआ है, यानी फंड को भी चेंज करने की जरूरत नहीं है, कंपनी को भी चेंज करने की जरूरत नहीं है, बिलियनियर को भी चेंज करने की जरूरत नहीं है। यानी यहाँ पर आपका आंसर होगा ओनली ए एंड ई। और आपका जो करेक्ट सेंटेंस होगा वो ये होगा, इस तरीके से पढ़ा जाएगा, a plan to raise funds, a plan to raise funds by selling stakes of the company to a billionaire was rejected by the shareholder. इस तरीके से आप देखिए किस तरीके से मैं लॉजिक को अप्लाई कर रहा हूं और किस तरीके से रीडिंग हैबिट्स आपको हेल्प कर सकती हैं इस तरह के banking questions को सॉल्व करने में। रीडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और रेगुलर बेसिस पर आपको रीडिंग कम से कम एक आर्टिकल तो कम से कम आपको पढ़ना ही है और उसको एनालाइज करना है। कोई भी न्यूज़पेपर आप ले सकते हैं, इकोनॉमिक टाइम्स ले सकते हैं, द हिंदू ले सकते हैं। तो रीडिंग से निश्चित रूप से आपको काफ़ी फ़ायदा, अ, हो सकता है banking एग्जाम को क्रैक करने में। अब देखिए, ये देखते हैं एक और नेक्स्ट सेंटेंस। यहाँ पर मैं फिर से वही सेम मेरा जो क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका होता है वो काफ़ी लॉजिकल होता है और लॉजिकल तरीके से ही इन क्वेश्चंस को आप एक्यूरेसी के साथ सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर आप देखिए the managing of the new appointment, यहाँ पर एक वर्ड दिया है डायरेक्टर। डायरेक्टर किसके साथ जुड़ेगा? क्या अपॉइंटमेंट के साथ डायरेक्टर जुड़ेगा या मैनेजिंग के साथ डायरेक्टर जुड़ेगा? तो यहाँ पर यदि इन दोनों वर्ड्स को आप इंटरचेंज कर दें तो यहाँ पर हो जाएगा appointment, appointment of the new, और यहाँ पर आ जाएगा मैनेजिंग डायरेक्टर। मैनेजिंग क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पर डायरेक्टर लिखा हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर मैनेजिंग आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा अपॉइंटमेंट। यानी ए और बी, ये ए और बी इनको आपको इंटरचेंज, इनको आपको इंटरचेंज करना पड़ेगा, ए और बी को, ठीक है। तो ये हो जाएगा the appointment of the new managing director. तो ए और बी को चेंज कर दिया। अब हम आगे देखते हैं, is likely to be for a period. Period के पहले फॉर लगा हुआ है तो ये सही है, पीरियड के पहले फॉर लगा हुआ है तो ये सही है, ठीक है। Period of 5 years, approval to various subjects, ये, ये गलत है। यहां पर आपको बोलना पड़ेगा 5 years subject to various approvals. देखिए यहां पर दिया है वेरियस, यहां पर दिया है वेरियस, वेरियस का मतलब क्या होता है? मैनी, और मैनी के बाद जो नाउन आता है वो कैसा आता है? प्लूरल नाउन आता है। क्या सब्जेक्ट प्लूरल नाउन है? नहीं है। क्या अप्रूवल प्लूरल, प्लूरल नाउन है? है, ठीक है। तो वेरियस के बाद अप्रूवल्स को लगाने का एक सेंस बनता है, एक लॉजिकल सेंस बनता है, क्योंकि वेरियस जो है ये प्लूरल नाउन लेगा, इसलिए अप्रूवल्स यहां पर आ सकता है। और यहां पर सब्जेक्ट का क्या लॉजिक बन रहा है? यहां पर सब्जेक्ट का ये लॉजिक बन रहा है कि एक फ्रेज होता है सब्जेक्ट टू, एक फ्रेज होता है सब्जेक्ट टू, जिसका मतलब होता है कि इस कंडीशन पर वो आधारित है, और यहाँ पर टू पहले से ही लिखा हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर आप सब्जेक्ट लगा सकते हैं अप्रूवल के स्थान पर, और यहाँ पर आप अप्रूवल लगा सकते हैं। यानी डी और ई, ए बी के साथ इसमें डी ई को भी आपको चेंज करना पड़ेगा। तो इसका आंसर होगा ए बी और डी ई। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। और इस तरह के ट्रिकी क्वेश्चंस ही आपको banking एग्जाम में देखने को मिलेंगे, चाहे वो bank clerk एग्जाम हो, बैंक पीओ एग्जाम हो। इसमें पाँच वर्ड्स को बोल्ड करके दिया गया है, छह भी आ सकते हैं, सात भी आ सकते हैं। एग्जामिनर कितना भी कॉम्प्लिकेटेड बना सकता है उसको, और चार आ सकते हैं, पाँच आ सकते हैं, छह आ सकते हैं, और अलग-अलग तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जितनी ज़्यादा वैरायटी के क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, पर्टिकुलरली इंग्लिश सेक्शन में। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट सेंटेंस होगा वो ये होगा, the appointment of the new managing director, the appointment of the new managing director is likely to be for a period of five years subject to various approvals. मतलब मैनेजिंग डायरेक्टर का जो अपॉइंटमेंट होगा वो पाँच साल के पीरियड के लिए होगा, लेकिन उसके लिए एक शर्त रहेगी। उसके लिए शर्त, सब्जेक्ट टू का मतलब होता है कि इसके लिए एक शर्त रहेगी, वो इस चीज पर आधारित रहेगा। सब्जेक्ट टू वेरियस अप्रूवल्स, यदि उनको वेरियस अप्रूवल्स मिल जाते हैं तो मैनेजिंग डायरेक्टर का अपॉइंटमेंट पाँच साल के लिए किया जा सकता है। ये सब्जेक्ट रहेगा, मतलब ये कंडीशनल रहेगा अगर उनको अप्रूवल मिल जाते हैं। तो मैंने आपको सभी वर्ड्स को चेंज करके बताया कि कैसे कैसे इन वर्ड्स को आपको चेंज करना है, लॉजिकली और ग्रामेटिकली दोनों ही तरीके से आपको देखना है। अब एक सेंटेंस और लेते हैं, with a total manufacturing improve of four lakh, four lakh unit per annum. अब देखिए पर एनम तो यहां पर सही है क्योंकि एनम पर एनम ही हम बोलते हैं, ठीक है, per month, per week, per annum, per annum मतलब हर साल, ईयरली। तो पर एनम का जो कॉम्बिनेशन है यहां पर सही है। बाकी का हम देखते हैं क्या यहां पर इंप्रूव सही है, नहीं। आ, अब आप यहां पर देखिए, थोड़ा सा इसको देखिए, लाइकली टू, लाइकली टू के बाद यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए आपको। लाइकली टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए। कैपेसिटी वर्ब नहीं है, कैपेसिटी एक नाउन है, एक क्षमता, मतलब ये एक चीज का नाम है। तो यहां पर आपको वर्ब चाहिए। वर्ब कौन सी हो सकती है? वर्ब हो सकती है इंप्रूव, ठीक है। तो इंप्रूव को कैपेसिटी के साथ आप इंटरचेंज कर सकते हैं। यहां पर आ जाएगा कैपेसिटी, यहां पर आ जाएगा इंप्रूव, यानी बी और ई को आप चेंज कर सकते हैं इसमें। अब देखिए टोटल, यदि आप कैपेसिटी को यहां पर लगाएंगे तो ये हो जाएगा total manufacturing capacity, total manufacturing capacity जो कि सही होगा, पर एनम सही है, प्रोडक्शन वॉल्यूम सही है, यानी कि दूसरे वर्ड्स को आपको चेंज करने की इसमें जरूरत नहीं है। तो यहां पर हो जाएगा आपका with a total manufacturing capacity of four lakh units per annum the company's production volume is likely to improve, यानी बी और ई को आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। बी और ई, केवल बी और ई इसका आंसर होगा, केवल बी और ई इसका आंसर होगा।
तो इसका आंसर होगा आपका second, only B and E. ठीक है, तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। देखिए यहाँ पर ये सही आंसर है, with the total manufacturing capacity of 4 lakhs per unit per annum the company's production volume is likely to improve. तो इस तरीके से ये आपका सही सेंटेंस है। तो इस वीडियो क्लास में मैंने केवल 5 ही सेंटेंस लिए हैं, लेकिन आपको अच्छे तरीके से मैंने डिटेल में समझाया है और इस तरीके के क्वेश्चन इस समय ट्रेंड में हैं और पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट फोर्थ कमिंग एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, SBI PO में और IBPS clerk में। तो ये रियल क्वेश्चंस हैं, ठीक है, और रियल क्वेश्चंस ही आ, मैं ज़्यादातर डिस्कस करता हूँ। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। आप मेरे फ्री ब्लॉग्स भी पढ़ें इसी वेबसाइट पर, जिसका नाम है एग्जामिनी डॉट इन, और कोई भी फीडबैक हो तो इन नंबर्स पर और इन ईमेल आईडी के थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.